अच्छा इस पर बनने वाद छोटी छोटी कुशिन शॉट टाइट कुश्चन और इसका मतलब क्या हुआ सुलूशन करेंगे हम इसका मतलब हुआ 12 और 5 7 को एड करो और डिवैड कर दो 5 से और जो रिमेंडर आएगा वहीं आपका अंसर होगा तो यह आजाएगा आपका 12 19 अपॉन 5 इसे अगर हम डिवीजन अगर्थम के के से में लिखे है तो डिवीजन अगर्थम यह हो जाएगा तो यह जो रिमेंडर आजाएगा तो यह जो रिमेंडर है यही आपका क्या है आंसर है इसका मतलब ही हो गया कि 7 को मल्टिप्लिकेशन अगर्थम आप 5 से और दिवाइट कर दो अब 4 से तो 7 फाइट कितना होता है 35 35 अब हमाई इस पर यूजी करना है आपका डिवीजन अल्गर्थम रूल जो हमने क्लास 10 में पढ़ रखा है तो डिवीजन अल्गर्थम रूल्स क्या हो जाएगा प्रेट क्या हो जाएगा तो आपका अंसर क्या जाएगा तो अब थोड़ा थोड़ा सा अलग है अलग क्या है देखो प्रूट एट फाइट इंटू इसका अब यह हो गया और इसके डिवाइट करना है अच्छा हमारे पास क्या हा रहा है 35 अगरिजन अल्गर्थम क्या हो जाएगा तो 6 5 जा रहा है लेकिन हमें रिमेंडर चाहिए हो 1 कैसे आ सकता है कि 6 इंटू 6 36 आ गए 35 से greater one आ गया यानिकी इसको लेकि से माइनस 1 क्या हो जाएगा 35 जो आपका रिमेंडर आ रहे है वह इस डिर्वेंडर से जाना कितना आ रहा है तो इस केस में हमारा जो रिमाइंडर 35 है तो 37 लेने के हमारा एक ज्यादा बढ़ रहा है तो ज्यादा बढ़ रहा है उसी को मने देते हैं माइनस में